स्वागत है एक बार फिर से आप सभी लोगों का आपकी चैनल JK EXAMS में। Today we are going to study about basic reasoning. Basic reasoning जो कि हमारे सिलेबस में है, तो ये हमें पढ़नी है। अगर हम टॉपिक्स देखेंगे, इसमें कौन कौन से टॉपिक्स दिए गए हैं, एनालॉगीज दी गई है, रिलेशनशिप कॉन्सेप्ट्स है, फिगर आड वन आउट है, डायरेक्ट सेंसेस है, फिगर सीरीज कंप्लीशन है, वेन डायग्राम है, नंबर सीरीज कोडिंग डिकोडिंग है। देखो हमारे पास बहुत कम टाइम है, तो इसलिए ये टॉपिक्स मैं बहुत जल्दी करवाने वाला हूँ। आपको करना क्या है, यहाँ पर मतलब आप देख लीजिए क्या करेंगे। मैं आपको कंसेप्ट सिखा लूंगा और उसके बाद हमारी एप्लीकेशन जो कि आपने Download कर चुके होंगे, अगर नहीं किया है तो जल्दी से नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पर लिंक मिलेगी एप्लीकेशन Download की, JK EXAMS की एप्लीकेशन Download कीजिए। फिर उसके बाद क्या होगा, वहां पर मैं डेली जो फ्री बैच हमारा चल रहा है वहां पर मैं एक प्रैक्टिस सेट भेजूंगा हर किसी टॉपिक का। जैसे कि आज मैंने analogy, एनालॉगीज पढ़ाया, तो इसके बारे में आपको प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा और वो प्रैक्टिस सेट आपको सॉल्व करना है और वहां पर सबमिट कर देना है उसका आंसर। जो क्वेश्चन नहीं आता वो मेरे साथ डिस्कस कर सकते हो, जिससे आपको फायदा हो सकता है। तो ये बात मैं आज की इस वीडियो में बता रहा हूँ, अगले, अगले आने वाले वीडियोज में ये बातें मैं रिपीट नहीं करूंगा क्योंकि I don't want waste your time और माइंड एज वेल। तो अगर देखेंगे एनालॉगीज में दो से तीन क्वेश्चन आने के चांसेस है, ब्लड रिलेशन में भी दो से तीन questions, figure odd one out में दो से तीन क्वेश्चंस, डायरेक्ट सेंसेस में दो से तीन क्वेश्चंस, फिगर सीरीज कंप्लीशन में भी दो से तीन क्वेश्चंस, वेन डायग्राम में दो से तीन क्वेश्चंस एक्सपेक्ट करने, नंबर सीरीज में दो से तीन क्वेश्चंस और कोडिंग डिकोडिंग में दो से तीन क्वेश्चंस। अब अगर आपका मन कर रहा है कि हम कौन सा टॉपिक इसमें से छोड़े जिसमें आपको मतलब ये छोड़ने के चांसेस रहते हैं, तो बेटा आप नंबर सीरीज का क्वेश्चन छोड़ देना। क्यों? नंबर सीरीज का टॉपिक अभी पढ़ने में छोड़ देना। क्यों? क्योंकि प्रॉब्लमेटिक ये रहता है कि वहां पर एग्जाम में उसने ऐसी सीरीज बना के दी होती है ना नंबर्स की, जो देख के दिमाग हिल जाता है और उसके करने के लिए बैठोगे दो से तीन मिनट का टाइम जाएगा। दो से तीन मिनट का टाइम गया मतलब आपने दूसरे क्वेश्चन को नुकसान किया। तो ये टॉपिक अगर आप अभी फिलहाल के लिए छोड़ भी दोगे, लेकिन बाकी टॉपिक आपको मतलब साठ के साठ टॉपिक आपको कवर कर लेने हैं। तो विदाउट वेस्टिंग your time आज का टॉपिक स्टार्ट कर लेते हैं जो कि है एनालॉगीज। एनालॉगीज असल में क्या होता है, तो ये एक अच्छा अच्छा टॉपिक है, बहुत ही अच्छा। आसानी से दो से तीन नंबर आपको गेन करने हैं, दो से तीन नंबर आसानी से। मेरे साथ ध्यान दीजिए एक बार, मतलब मेरे साथ बने रहिए और ध्यान दीजिए, पूरी तरीके से समझ लीजिए कि है क्या ये चीज। देखो क्या करना क्या है आपको, first of all what you have to do, you have to मतलब समझ लेना है ये क्या है। तो we have to find out the relationship between the objects in accordance with the question. मतलब हमारे पास मतलब रिलेशन ढूंढनी है। कौन सी रिलेशन? ये वो रिलेशन नहीं होगी जो ब्लड रिलेशन वगैरह हम ढूंढते हैं, लेकिन चीजें के बीच कुछ ऑब्जेक्ट्स या थिंग्स या क्वांटिटीज के बीच में एक रिलेशन बनी होती है। मतलब एक ऐसी रिलेशन दी गई होती है जिस रिलेशन के आधार पे हम आगे क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। देखो मैं एक क्वेश्चन एग्जांपल के तौर पर ले रहा हूं, एग्जांपल से ही आपका एनालॉगीज का कॉन्सेप्ट डेवलप होगा। देखो यहां पर ग्वाइटर लिखा है, यहां पर आयोडीन लिखा है, यहां एनीमिया, एनीमिया लिखा है, ठीक है। तो यहां पर अगर आप देखोगे कि ग्वाइटर जो है वो डिफिशियंसी ऑफ आयोडीन की वजह से क्रिएट होता है, ठीक है। अब इन दो पार्ट्स के बीच में यहां पर रिलेशन है, ठीक है। क्यों? Deficiency of iodine causes goitre.
अब इसी तरीके से आपको यहाँ पर एनीमिया दिया है। अब deficiency of which thing causes anaemia, वो चीज अगर आपको पता लग गया कि जिस चीज से एनीमिया होता है, तो आपने पूरी तरीके से एक क्वेश्चन डेवलप किया, एक रिलेशन पैटर्न पे डेवलप किया, या पहले पेयर को देख के हुए दूसरे पेयर को डिसाइड करेगा, उसी को हम एनालॉगीज कहते हैं। अब यहाँ पर अगर देखेंगे तो विटामिन डी से एनीमिया तो नहीं होता है, विटामिन डी सनलाइट होती है तो ये मतलब विटामिन ई इससे भी एनीमिया नहीं होता है। आयरन ये आप यहाँ पर रख लीजिए, कैल्शियम से भी एनीमिया नहीं होता है। अगर आपने साइंस के स्टूडेंट हो, अगर आप ये चीजें जानते हो तो आप ये चीज आराम से गेस कर सकते हो कि iron will be the right option here. तो आयरन क्या है, आयरन की डिफिशियंसी की वजह से एनीमिया होता है, आयोडीन की डिफिशियंसी की वजह से गोइटर होता है। इसी आधार पर दूसरा क्वेश्चन लेते हैं, एनालॉगीज का दूसरा क्वेश्चन लेते हैं। देखो देखो प्रेशर यहाँ पर है बारोमीटर, ओडोमीटर। अब आपको पता है कि प्रेशर को नापने के लिए हमें किस चीज की जरूरत पड़ती है, बारोमीटर। अब आ, मतलब यहाँ पर ओडोमीटर दिया गया है। अब ओडोमीटर किस चीज़ को नापने के काम आ जाता है, ये चीज़ आपको यहाँ पर देखो, वहाँ ये चीज़ आपको यहाँ पर रिलेशन बिल्ड करनी है। देखो ओडोमीटर ह्यूमिडिटी के काम नापने में नहीं आता है, डिस्टेंस मतलब विंड के नापने में नहीं आता है, स्पीड के नापने में नहीं आता, तो किस काम में आता है, डिस्टेंस नापने के काम आ जाता है। तो ओडोमीटर के यहाँ पर ऑप्शन क्या आएगा, आपको रिलेशन जो बनेगी वो डिस्टेंस के साथ बनेगी। तो ये इस तरीके से जब आप ऐसे पैटर्न पर रिलेशन ढूंढते हो तो उसको हम एनालॉगीज कहते हैं। अब एनालॉगीज को समझने के लिए देखो हमारे पास नौ तरह के एनालॉगीज पैटर्न होते हैं। ये जो पैटर्न हमने अभी देखे ना कि दो को दिया हुआ है, तीन और तीसरे और चार को देखते हुए निकालना है, तो इसी आधार को देखते हुए हमारे पास नौ टाइप ऑफ एनालॉगीज है। पहली जो analogy है कंप्लीटिंग द analogy पेयर, दूसरी जो है सिंपल analogy, तीसरी जो है चूजिंग द analogy पेयर, चौथी double analogy, fifth one is choosing a similar word, sixth one is detecting analogy, seventh one is three word analogy, eighth one is number analogy and ninth one is alphabet analogy. देखो इन सब में से आपको ये टाइप्स याद नहीं करने हैं, ये बिल्कुल भी याद नहीं करने हैं। कॉन्सेप्ट सीखना है कि अगर मुझे इसमें से क्वेश्चन आ गया तो वो किस टाइप का क्वेश्चन होगा और मुझे करना क्या है। दरअसल आपको क्वेश्चन को देखना है, देखते हुए ही आपको समझ में आ जाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर मैं लेता हूँ completing the analogy pair, completing the analogy pair type one को ले रहा हूँ। देखो इसमें एक पेयर आपको दिया गया होगा, होगा इसमें एक पेयर आपको दिया हुआ होगा, आपको क्या करना है, आपको दूसरा पेयर ढूंढना है, आपको दूसरा पेयर ढूंढना है, प्लस सेम रिलेशन होनी चाहिए, जो एक पेयर में रिलेशन होगी ना, मतलब मिसाल के तौर पर पेन और कॉपी, पेन और कॉपी पे में क्या रिलेशन है, पेन और कॉपी मतलब पेन को यूज करते हैं कॉपी पे लिखने के लिए, इनमें रिलेशन है, क्या लिखना, रिलेशन है लिखना। अब इसी तरीके से आपको दूसरा चीज मतलब ढूंढना है जिनमें रिलेशन सेम होगी, मतलब यहाँ पर भी, मतलब यहाँ पर चॉक और ब्लैक बोर्ड, चॉक और ब्लैक बोर्ड, चॉक और ब्लैक बोर्ड भी सेम तरीके से वही रिलेशन बनाते हैं जो पहले वो, तो आपको ढूंढा, आपने क्या पेयर ढूंढा, चॉक और ब्लैक बोर्ड। इसी तरीके से यहाँ पर क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन देखते हैं पूरी तरीके से। देखो सॉल्व करेंगे यहाँ पर। अब है cow call fan, cow call fan दिया हुआ है, तो यहाँ पर पहला पेयर क्या है, काउ कॉल, मतलब काउ का बच्चे को क्या कहते हैं, गाय के बच्चे को कॉप कहते हैं। तो अब हैन के बच्चे को क्या कहेंगे, वही हमारा आंसर होगा। हैन के बच्चे को चीक कह सकते हैं, कॉक कह सकते हैं, एग कह सकते हैं, फ्लाई कह सकते हैं। फ्लाई तो नहीं कह सकते, कॉक तो नहीं कह सकते, कॉक बड़े इसको कहते हैं, हैन तो नहीं कहते, चिक इसका सही आंसर होगा। अब यहाँ पर प्रोडक्ट मल्टीप्लिकेशन, प्रोडक्ट का दूसरा नाम भी है मल्टीप्लिकेशन। अब सम का दूसरा नाम क्या है? सम का दूसरा नाम सर एडिशन होता है, तो सब्ट्रैक्शन हो सकता है, नहीं हो सकता, PERCENTAGE हो सकता है, नहीं हो सकता, डिफरेंस हो सकता है, नहीं हो सकता है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? एडिशन होगा। इसी तरीके से टाइप नंबर टू पे चलते हैं, जल्दी जल्दी टाइप नंबर टू को सीख लेते हैं। सिंपल analogy, इसमें क्या होता है? सिंपल analogy में क्या होता है? It is given in the form of sentence, मतलब सिंपल analogy में क्वेश्चन जो होता है वो सेंटेंस फॉर्म में दिया गया होता है। जैसे if umbrella is, if umbrella याद रख लीजिए, if umbrella is related to rain, umbrella किससे जुड़ा हुआ है? रेन के, रेन से, मतलब अगर बारिश होगी तो अम्ब्रेला की यूज पड़ेगी। तो sweater is related to which thing, तो जिस थिंग के लिए स्वेटर जरूरत लगती है, किसके लिए? जब हमें ठंड लगती है तब हमें स्वेटर जरूरत लगती है। तो देखो sweater is related to wool, नहीं, स्वेटर वूल की बनी हुई है लेकिन वूल के लिए जरूरत नहीं होती है। स्वेटर मतलब पहनने के लिए जरूरत होती है, लेकिन कब पहनने के लिए जरूरत होती है? जब ठंड लगती है। तो जब बारिश पड़ती है, जब वियर, मतलब ये इसका सही अप्रोप्रिएट आंसर नहीं बनेगा। समर, समर में कोई ये पहनता है नहीं, तो इसको कोल्ड सही आंसर होगा। देखो अम, अम, जब ठंड, जब बारिश पड़ेगी अम्ब्रेला की जरूरत पड़ेगी, जब ठंड होगी तो स्वेटर की जरूरत पड़ेगी। क्वेश्चन समझ में आ गया? इस तरीके से आपको क्वेश्चन मतलब एक सेंटेंस में दिया हुआ होगा, आपको सेंटेंस का दूसरा भाग ढूंढना है, ठीक है, पूरा सेंटेंस कर लेना है, लेकिन क्वेश्चन को, क्वेश्चन के पैटर्न को देखते हुए, ठीक है। अब यहाँ पर कंप्लीटिंग द पेयर analogy, फिर से बता रहा हूँ, यहाँ पर मैं आपको क्वेश्चन ज्यादा नहीं दिखा सकता हूँ क्योंकि मैं आपको प्रैक्टिस सेट दे रहा हूँ अपने एप्लीकेशन पे। नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, एप्लीकेशन की लिंक दी गई होगी, वो डाउनलोड करके लीजिए और रखिए। वहां पर असाइनमेंट पोर्शन में जाइए, वहां पर आपको मतलब पूरी तरीके से असाइनमेंट मिल जाएगा आज के इस टॉपिक का। यहाँ पर देख लीजिए, ध्यान ध्यान मेरी ओर, ध्यान मेरी ओर, कंप्लीटिंग द analogy पेयर, यहाँ पर आपको, आपको completing the analogy, one pair is given, फिर से वन पेयर इज गिवन, आपको एक पेयर दिया गया है, we have to find another pair from the options, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर ऑप्शंस में से पेयर ढूंढना है। अभी तो हम क्वेश्चन में एक देखते थे, दूसरा पेयर ढूंढ लेते थे, दूसरे का पेयर का आधा देख लेते थे, लेकिन यहाँ पर पूरे का पूरे का पूरा पेयर आपको ऑप्शंस में देखते हैं, लेकिन रिलेशन सेम होनी चाहिए। अब यहाँ पर बुक पेजेस, बुक में क्या होते हैं? पेजेस होते हैं। बुक में क्या होते हैं? पेजेस होते हैं, मतलब बुक में पेजेस होते हैं, मतलब pages is the part of the book, pages is the part of the book. अब यहाँ पर ऑप्शंस देख लीजिए, पेयर ढूंढना है। कॉन्टिनेंट वाटर, कॉन्टिनेंट में वाटर होता है, ठीक है, मतलब मान सकते हैं। कॉन्टिनेंट फॉरेस्ट, कॉन्टिनेंट में फॉरेस्ट होता है, मान सकते हैं, ये भी हमारा आंसर बन सकता है। कॉन्टिनेंट कंट्रीज, कॉन्टिनेंट लैंड, ये भी हम मान सकते हैं, ये भी मान सकते हैं। लेकिन मोस्ट अप्रोप्रिएट जो है, मतलब, मतलब पेजेस को मिलाते हुए, अब यहाँ पर ये इक्वेशन हमारी मतलब सब पे फिट बैठी कि book is pages is the part of book, pages book के पार्ट होते हैं। लेकिन यहाँ पर दूसरी, दूसरी अब मतलब हमें दूसरा पैटर्न ढूंढना है, क्या है, एक क्वेश्चन पे एक ही पैटर्न फिट बैठता है। देखो अब पैटर्न क्या है, अब यहाँ पर पेजेस को मिलाते हुए बुक बन जाती है, वाटर को मिलाते हुए कॉन्टिनेंट बनेगा नहीं बनेगा, फॉरेस्ट को मिला के कॉन्टिनेंट बनेगा नहीं बनेगा, अब यहाँ पर लैंड को मिला के कॉन्टिनेंट बनेगा नहीं बनेगा, कंट्रीज को मिला के कॉन्टिनेंट बनेगा। तो this will be our right answer. इस तरीके से आपको question completing the analogy pair के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। Now moving to the type fourth, type fourth analogy. Type fourth analogy क्या कहती है हमारी?
बोर हो रहा है कोई? अगर बोर हो रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए दो मिनट में जल्दी जल्दी, जिससे आपका बोर बोर होना खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पर जल्दी से जल्दी, जल्दी से जल्दी, मेरी ओर, मेरी ओर ध्यान, मेरी ओर ध्यान। यहाँ पर डबल analogy, डबल analogy में क्या है? डबल analogy में आपको एक पेयर दिया गया हुआ होगा, उसके बाद आपको दो, मतलब दो, दो लाइनें दी गई होगी। लाइन नंबर वन में चार मतलब ऑप्शंस होंगे और लाइन नंबर टू में चार ऑप्शंस होंगे, ठीक है। लाइन नंबर वन में चार ऑप्शंस होंगे, लाइन नंबर टू पे आपको पेयर देखना है। जैसे यहाँ पर चेयर फर्नीचर, मतलब फर्नीचर चेयर एक होती है, फर्नीचर चेयर भी फर्नीचर ही होती है, मतलब chair is a part of a furniture, chair is a part of a furniture. तो आपने ये पेयर देखा, यहाँ से रिलेशन देखी। अब यहाँ पर आपको ये सारे ऑप्शंस को देखना है, trouser, ostrich, pen, amphibians. Trouser को मिलाना है इनमें से, ट्राउजर गारमेंट, ठीक है, बैठता है, इसके साथ बैठता है। ट्राउजर रोडेंट नहीं बैठता है, ट्राउजर हाँ, ये राइट ये भी नहीं बैठता है, ट्राउजर वेल भी नहीं बैठता है, यहाँ पर ऑस्ट्रिच गारमेंट नहीं बैठता है, ऑस्ट्रिच रोडेंट बैठता है, ऑस्ट्रिच ये भी नहीं बैठता है, मतलब ये नहीं बैठता है, ऑस्ट्रिच वाटर नहीं बैठता है, ऑस्ट्रिच वेल नहीं बैठता है, पेन गारमेंट नहीं होता, रोडेंट नहीं होता है, राइट पेन से राइट तो कर सकते हैं लेकिन ऑप्शन नहीं बैठता है, पेन वेल एम्फीबियंस। अगर आप देखोगे जिस तरीके से आपका मतलब फाइनल में अगर देखेंगे तो ट्राउजर जो है उसका जो पेयर बनता है गारमेंट से, क्यों? ये जो गारमेंट का टाइप होता है ट्राउजर, गारमेंट का टाइप होता है ट्राउजर। इसी तरीके से अगर आपको कोई और पेयर किसी भी क्वेश्चन में मिलता है जो कि exactly as per the above pair match करता है, उसी को हम डबल analogy कहते हैं। डबल analogy समझ में आ गया? असल में ये आसान है, देखो क्वेश्चन को पढ़ो, ध्यान दो कि कौन सी रिलेशन है, वही रिलेशन ढूंढो, कहां से ढूंढनी है, बस काम खत्म। देखो यहाँ पर आप, यहाँ पर type number five, choosing a similar word, choosing a similar word मतलब आपको तीन वर्ड्स दिए होंगे, वो तीनों सिमिलर होंगे, आपको चौथा वर्ड सिमिलर ढूंढना है। जैसे गिटार है, सितार है, तानपुरा है। आप सभी लोगों को पता है गिटार में मतलब स्ट्रिंग्स होते हैं, सितार में स्ट्रिंग्स होते हैं, तानपुरा में स्ट्रिंग्स होती है, हारमोनियम में स्ट्रिंग्स होती है नहीं सर, तबला में होती है नहीं सर, वायलिन में होती होती है, ड्रम में होती है नहीं होती है। तो वायलिन हमारा सही आंसर बन गया। यहाँ पर आप वायलिन डाल दीजिए तो ये आपका सही आंसर बनेगा। मतलब आपको तीन तीन चीजें दी होंगी, उनकी रिलेशन को देखते हुए आपको चौथा चीज ढूंढना है, इसको बोलते हैं चूजिंग ए सिमिलर वर्ड। अब यहाँ पर क्वेश्चन मतलब यहाँ पर सिक्स्थ टाइप जो इसका है, type number six, type number six detecting analogies. Detecting analogy मतलब trouser coat jeans, trouser coat jeans, trouser क्या है कपड़ा है, कोट क्या है कपड़ा है, जीन्स क्या है कपड़ा है, ठीक है। मैन पहनते हैं लेकिन लड़कियां भी तो पहन सकती है, तो ये तो गलत हो गया। फैब्रिक ये कंसिडरेशन में ले सकते हैं, ड्रेस मतलब ड्रेस भी कंसिडरेशन में लेते हैं, कॉटन, अब ये सारी चीजें कॉटन की ही हो तो ये तो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि मतलब वूल की भी हो सकती है, किसी और चीज की भी हो सकती है, या किसी और मतलब मटेरियल की भी हो सकती है। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे फैब्रिक और ड्रेस, ट्राउजर कोट जीन्स, ये तीनों ड्रेस है। क्या है? ड्रेस है। फैब्रिक क्या होता है? कोई भी कपड़ा जो किसी भी काम आ जाता है, किसी भी चीज के काम आ जाता है, जैसे नीचे बिछोने के काम आ जाता है या ओढ़ने के काम आ जाता है, उसको भी फैब्रिक ही कहते हैं। बेडशीट वगैरह वो भी फैब्रिक ही होता है, लेकिन ये तीनों चीजें पर्टिकुलरली ड्रेस है, that is ये हमारा सही ऑप्शन है और ये हमारा गलत ऑप्शन बैठेगा। अब यहाँ पर three word analogy, three word analogy मतलब आपको तीन वर्ड्स का ग्रुप दिया हुआ होगा, उनमें तीनों में रिलेशन देखनी है और बाकी नीचे तीन नीचे दिए गए ऑप्शंस में से आपको वही तीन वर्ड्स का ग्रुप फिर से मतलब डिटेक्ट करना है। अब आप ये ये तरीका किस तरीके से कर सकते हो, यहाँ पर dog horse tail, dog horse tail, dog horse सही है तो उनकी टेल होती है, ये बॉडी पार्ट, बॉडी पार्ट मतलब डॉग हॉर्स बॉडी पार्ट मतलब पार्ट ऑफ द बॉडी, ठीक है। कार बाइक व्हीकल नहीं बैठता है, क्यों? क्योंकि टेल बॉडी पार्ट था, यहाँ पर व्हीकल पार्ट नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर चेन रिंग बॉडी, तो इसका तो सवाल ही नहीं बनता क्योंकि इसका कोई मतलब यह है। अब यहाँ पर bite hurt pain, bite hurt pain, तो देखो कोई सवाल ही नहीं बनता इसके साथ मतलब रिलेशन बनने का। अब यहाँ पर truck scooter engine, truck scooter सही है, मतलब दोनों सेम है, ठीक है, गाड़ियाँ है, और पार्ट क्या है इनका इंजन, दोनों एनिमल्स थे, पार्ट क्या था टेल, दोनों मतलब ये है, पार्ट क्या है इंजन, तो ये हमारा सही ऑप्शन होगा। टाइप नंबर सेवन हमने पढ़ा। अब type number eight, number last का मतलब यहाँ पर इस वीडियो का लास्ट पार्ट जो है वो है नंबर analogy. नंबर analogy क्या है, इसमें आपको क्वेश्चन दिया हुआ होगा, उसमें एक सीरीज बनी होगी जो प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के आधार पर बनी होगी, लेकिन आपको इनका यूज करके ही नीचे ऑप्शन देखने हैं कि किस तरीके से हम ऑप्शन डिटेक्ट कर सकते हैं। पेयर बनाने हैं, पेयर बनाने हैं, यहाँ पर पेयर ही बनाने हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम देखेंगे इस क्वेश्चन को थ्री इलेवन सेवन, देखो थ्री प्लस क्या करेंगे आठ, आठ तीन ग्यारह, तो ग्यारह हो गया, सात प्लस आठ अगर हम करेंगे तो पंद्रह हो गया, लेकिन अगर हमारा पंद्रह आंसर होता, यहाँ पर पंद्रह लिख लेते, लेकिन हमारे ऑप्शन में फिफ्टीन कहीं नहीं है, तो ये हमारा तरीका नहीं बैठता है। अब हम दूसरा तरीका देखेंगे, तीन ग्यारह सात, अब हम अगर करेंगे थ्री मल्टीप्लिकेशन वाला तरीका, मल्टीप्लिकेशन वाला तरीका कर, देखो पहले एडिशन से ही हम स्टार्ट करते हैं कोई भी नंबर सीरीज सॉल्व करने के लिए, फिर मल्टीप्लिकेशन पे आना पड़ता है। तो यहाँ पर अगर हमने थ्री लिया, अगर आप मल्टीपल करेंगे इसके साथ तो ये मतलब पॉसिबल ही नहीं, इसका मल्टीपल नहीं है, तो नियरेस्ट नंबर तक आने की कोशिश करेंगे। थ्री थ्री से नाइन प्लस टू कितना हो गया ग्यारह। अब यहाँ पर सात को देख लीजिए, सेवन इंटू थ्री कितना होगा, सेवन थ्री से twenty one plus two twenty three हो गया। अब हम ये देखेंगे ट्वेंटी वन ऑप्शन में है, ये भी हमने यहाँ पर यही पैटर्न फॉलो, यही पैटर्न फिर इसमें भी लगाया था, लेकिन ट्वेंटी थ्री भी ऑप्शन में नहीं है। लेकिन यहाँ पर हमने एक चीज़ फील किया, अगर यहाँ पर थ्री था, यहाँ पर भी हमने वही नंबर तो मल्टीपल किया था तो हमें क्या मिला था अलेवन। अब अगर यहाँ पर हम सेवन के साथ सेवन ही मल्टीपल करेंगे दो मिनट के लिए, सेवन सेवन फोर्टी नाइन प्लस टू कितना हो गया फिफ्टी वन, फिफ्टी वन। अब आप ऑप्शन देख लो फिफ्टी वन, या जी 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 ऑप्शन पे फिफ्टी वन है। देखो एक क्वेश्चन में एक ही पैटर्न बैठता है, आपको क्वेश्चन का पैटर्न ढूंढना पड़ेगा, plus minus multiplication subtraction addition division करके जिस तरीके से आपका वो क्वेश्चन बैठता है वो क्वेश्चन लगा के आप आंसर निकाल सकते हो। आई होप कि आपको ये एनालॉगीज का टॉपिक बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब इसमें टाइप नंबर नाइन जो कि मैंने अभी तक नहीं पढ़ा है, जिसको हम बोलते हैं अल्फाबेट analogy, ये वाला टाइप नंबर नाइन अल्फाबेट analogy, ये थोड़ा कंफ्यूजिंग टॉपिक रहता है या लेंथ ही कह सकते हैं, कंफ्यूजिंग नहीं लेंथ ही कह सकते हैं। तो इसको पढ़ाने के लिए मैं अलग से एक क्लास ले लूंगा, तो वो मैं उस, उस क्लास में कवर कर लूंगा। यहाँ पर आप जल्दी से जाइए, अगर आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं वहाँ पर मैं अपलोड कर दूंगा। जो ही वीडियो अपलोड हो जाएगा उसके बाद ही तुरंत आप एप्लीकेशन पे जाइए, वहाँ पर आप, आपको अपलोडेड मटेरियल मिल जाएगा पीडीएफ सॉल्व करने के लिए। Thank you and good bye. Subscribe कीजिए चैनल को। Bye bye.